ice cream सिर्फ बच्चों की ही फेवरेट नहीं होती है, बल्कि बड़े भी इसे बहुत पसंद करते हैं। अक्सर ice cream को आप बाज़ार में खाते हैं, लेकिन आज हम घर के सामान से बहुत ही सिंपल तरीके से ये ice cream बनाएंगे। इसे बनाने के लिए ना ही बीटर, ना ही condensed milk और ना ही ice cream maker की ज़रूरत है। और इसके साथ हम बनाएंगे घर में बिल्कुल ईजी सा chocolate सॉस, जिसे आपको बाज़ार से ख़रीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो ice cream बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे लेते हैं बिस्किट। तो यहाँ पे मैंने ये पार्ले की हैप्पी हैप्पी वाली बिस्किट ली है, जो कि चॉकलेटी है। आप यहाँ पे कोई भी चॉकलेटी बिस्किट का इस्तेमाल कर सकते हैं, ओरियो भी ले सकते हैं, हाइड एंड सीक भी ले सकते हैं, लेकिन ये पाँच रुपये का एक पैकेट है तो कम प्राइस भी पड़ता है इसका और बहुत ही सस्ते में ये चॉकलेटी ice cream बन के रेडी होगी। तो यहाँ पर मैंने टोटल पाँच पैकेट बिस्किट लिया है, जिसे मैंने इस तरीके से पैकेट से बाहर निकाल लिया है। और चलिए अब इसे ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाना है। तो सभी को रफली तोड़कर हम डालते हैं जार में। और अगर आप यहाँ पे ओरियो या कोई भी chocolate क्रीम बिस्किट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्रीम को नहीं निकालना है, क्रीम सहित ही आप यहाँ पे ग्राइंड कीजिए तो जो ice cream है ना बहुत ही creamy सी और टेस्टी बनेगी। तो बस यहाँ पे सभी बिस्किट को रफली तोड़कर जार में डालने के बाद अब इसे हम इसी तरीके से ग्राइंड कर लेते हैं। तो ग्राइंड करने के बाद ये देखिए कितना अच्छा फाइन पाउडर बन के रेडी हो गया है। अगर थोड़े बहुत चंक्स है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में जब हम इसे कुक करेंगे ना तो बिल्कुल अच्छे से ये गल जाएगा। और अब इस बिस्किट के पाउडर को हम साइड रखते हैं और लेते हैं पैन। तो यहाँ पर ice cream बनाने के लिए हम ले रहे हैं 500 सौ दूध। और यहाँ पे दूध लेते समय ध्यान रखना है कि दूध जो है Full-Fat Milk होना चाहिए, तभी जो ice cream का टेक्सचर है ना बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने बफलो मिल्क का इस्तेमाल किया जिसमें फैट कंटेंट ज़्यादा होता है। अगर आप मार्केट वाले टेट्रा पैक यूज़ कर रहे हैं तो अमूल गोल्ड मिल्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। तो यहाँ पे मैंने वन कप से थोड़ा सा कम चीनी लिया है, ग्राम्स में देखें तो लगभग 180 ग्राम्स चीनी है, ये मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। और फिर इसमें हम डाल देते हैं बिस्किट का पाउडर जो मैंने पहले ग्राइंड करके रखा हुआ था। अब बस सभी को अच्छे से मिक्स करते हैं और यहाँ पर अब हम फ्लेम को ऑन कर देते हैं और इसे तब तक कुक करेंगे जब तक ये मिक्सचर थिक ना हो जाए। अब यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि इसे चलाना बंद नहीं करना है, नहीं तो बिस्किट जैसे ही कुक होगी ना पैन के तले में चिपक जाएगी। तो बिल्कुल कंटिन्यूअस चलाते हुए ही इसे हम कुक करेंगे। और हाँ, यहाँ पे जो बिस्किट है ना वो काफ़ी मीठी है, तो चीनी की मात्रा उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ऐड करना है। वैसे हम जब भी कोई ठंडी चीज़ या ice cream बनाते हैं ना तो चीनी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है, तभी टेस्ट अच्छा आता है। तो बस मीडियम फ्लेम पर कुक करते हुए आप देख रहे हैं ना मिक्सचर थिक होता जा रहा है। तो इस समय हम फ्लेम को लो कर देते हैं और इसे कंटिन्यूस चलाते हुए कुक करेंगे। अब यहाँ पे चलाते हुए आप देख रहे हैं ना थोड़ी बहुत गुठलियाँ दिख रही हैं, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बाद में ये ठीक हो जाएगी। इस समय बस आपको चलाना बंद नहीं करना है, नहीं तो ये पैन के तले में बहुत जल्दी चिपक जाता है। क्योंकि इसमें मैंने कोको पाउडर वगैरह कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है, तो आगे मैं एक सीक्रेट चीज़ डालने वाली हूँ जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही चॉकलेटी लगेगा। और कलर देखिए इसका कितना परफेक्ट आया है कि कोई भी विश्वास नहीं करेगा कि बगैर कोको पाउडर के इतना अच्छा कलर आ सकता है। तो चार से पाँच मिनट में ये हमारा मिक्सचर बन के रेडी हो जाता है। आप देख रहे हैं बिल्कुल अच्छे से थिक हो गया है। तो बस हम यहाँ पे फ्लेम को बंद कर देंगे, इसे हमें और कुक नहीं करना है। अब हम फ्लेम को बंद करके इस मिक्सचर को रखते हैं किचन प्लेटफॉर्म पर और इसमें अब हम डालते हैं वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिससे कि हमारी ice cream बहुत ही चॉकलेटी बिल्कुल बाजार जैसी बनेगी।
तो यहाँ पे मैंने लिया है बच्चों की मनपसंद Dairy Milk, जिससे कि बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा, खाने में बहुत ही सॉफ्ट और चॉकलेटी लगेगी हमारी ice cream. तो बस यहाँ पे दस रुपए के मैंने दो Dairy Milk लिए हैं और इसे हम रफली तोड़कर डालते हैं chocolate मिक्सचर के साथ। तो यहाँ पे जो chocolate का मिक्सचर है ना, काफ़ी गर्म है, तो बहुत ही आसानी से Dairy Milk chocolate मेल्ट हो जाएगी। तो इसी तरीके से मैंने यहाँ पे दो पैकेट लिया है और इसे हम बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आप यहाँ पे ज़्यादा चॉकलेटी खाना पसंद करते हैं तो ज़्यादा Dairy Milk ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस मिक्सचर को कंटिन्यूस चलाते हुए हमें कुक नहीं करना है, सिर्फ इसी तरीके से मिक्स करते जाएंगे तो जो chocolate है ना वो पैन की हीट से बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगी। अगर मिक्सचर ठंडा हो गया है, आप भूल गए हैं Dairy Milk डालना, तो इस टाइम आप चाहें तो इसे थोड़ा सा मेल्ट करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना स्मूथ शाइनी सा मिक्सचर बन के रेडी हो गया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। लेकिन अभी बहुत गर्म है तो इसे हम थोड़ा सा चलाते हुए ठंडा कर लेते हैं। जब ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा ना, तब हम इसे मिक्सी जार में डाल के ब्लेंड करेंगे। मैं तो आज इस ice cream को बिस्किट से बना रही हूँ। अगर आप भी घर में chocolate ice cream बनाते हैं तो किस तरीके से बनाते हैं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कहीं जाइएगा मत, घर में chocolate सॉस कैसे बनाना ये भी मैं आपको आगे बताऊंगी, तो इसे ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे बस 15 से 20 मिनट में ये मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। और अब इस मिक्सचर को हम डालते हैं जार में। बाज़ार की ice cream आपने तो कई बार खाई होगी, लेकिन घर में जब इस तरीके से ice cream बनाएंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है। कम खर्चे में घर में इस ice cream को बनाने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं है, जब मन चाहे तब बना लीजिए। बच्चे हो या बड़े, सभी ice cream के शौकीन होते हैं, तो उनको आप बहुत ही आसानी से खुश कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने chocolate मिक्सचर को डाल दिया है जार में। और अब इसे बिल्कुल मार्केट जैसा बनाने के लिए ना इसमें हमें डालना है थोड़ा सा क्रीम। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक पैकेट ढाई सौ एम एल वाला अमूल Fresh Cream, जो कि मैं इसमें डाल रही हूँ। तो यहाँ पे बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, यहाँ पे क्रीम को बिल्कुल भी बीट नहीं करना है, सिंपली इसी तरीके से जार में डाल दीजिए। और यहाँ पे जो क्रीम है ना वो ठंडी भी नहीं है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे है। आप यहाँ पे Fresh Cream की जगह चाहें तो व्हिपिंग क्रीम का भी सेम क्वांटिटी में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास Fresh Cream और व्हिपिंग क्रीम दोनों ही नहीं है तो आप घर की मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये सेम वही मलाई है जिसका इस्तेमाल मैंने Chocobar Ice Cream बनाने में किया था, तो इसका इस्तेमाल आप यहाँ पे भी कर सकते हैं। मैंने चार अलग फ्लेवर्स में Chocobar Ice Cream बनाया था, वो भी सिर्फ घर के सामान से। तो अगर आपने रेसिपी नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहाँ पे क्लिक करके इसे ज़रूर देखिए। तो बस यहाँ पे मैंने क्रीम और chocolate मिक्सचर को अच्छे से ब्लेंड कर लिया है और ये देखिए कितना परफेक्ट कलर आया है। अब हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। अब चलिए इसे हम सेट होने के लिए रखते हैं पैन में। तो मैं अक्सर घर में ब्रेड्स वगैरह बनाती रहती हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे ये ब्रेड मोल्ड लिया है जो कि गहरा भी है और थोड़ा सा चौड़ा भी है। तो आप कोई ऐसा बर्तन लीजिए जो कि गहरा हो, साथ में चौड़ा हो, थोड़ा सा लंबा हो, जिसमें कि ice cream सेट करना काफ़ी आसान होता है। प्लास्टिक या स्टील के कंटेनर में आप किसी में भी बहुत ही आसानी से ice cream को जमा सकते हैं। तो बस इसमें हम सभी chocolate का मिक्सचर डालकर बिल्कुल अच्छे से टैप कर लेते हैं और ऊपर से हम थोड़े से Choco Chips डाल देते हैं, जिससे कि ये देखने में अच्छा लगेगा। आप चाहें तो इस chocolate मिक्सचर में भी Choco Chips ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने ऊपर से सिर्फ डेकोरेशन में यूज़ किया है।
और अब इसके ऊपर हम लगाते हैं फॉयल पेपर, जिससे कि इसमें आइस क्रिस्टल्स ना जम पाए। आप चाहें तो क्लिंग रैप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि मैंने अपने टूटी फ्रूटी और Chocobar Ice cream में इस्तेमाल किया था। और इसे अब हम फ्रीज़र में रखते हैं आठ से दस घंटे, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और चलिए अब हम बिल्कुल घर के सामान से बहुत ही टेस्टी chocolate सॉस भी बनाएंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है सॉस पैन और इसमें हम डालते हैं पिसी हुई चीनी और साथ में यहाँ पे हम कोको पाउडर भी डाल देंगे। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर, जिससे कि सॉस में अच्छी सी थिकनेस आएगी। और अब इसमें हम डालते हैं दूध। अभी मैंने हाफ कप के लगभग ही दूध ऐड किया है। और फिर इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा बटर, जिससे कि जो सॉस है ना काफ़ी शाइनी और टेस्टी सी बनेगी। और सभी को अभी यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हमें कुक नहीं करना है, बिल्कुल अच्छे से इस स्टेज पर हम इसे मिक्स कर लेंगे। और इस तरीके से थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब चलिए इसे हम कुक करते हैं। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर रखकर कंटिन्यूस चलाते हुए इसे हमें कुक करना है। हमें इसे चलाना बंद नहीं करना है, नहीं तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो इस समय चलाते हुए आप देख रहे हैं जो मिक्सचर में काफ़ी गुठलियाँ दिख रही हैं, लेकिन जैसे जैसे आप कुक करते जाएंगे जो चीनी है वो मेल्ट होती जाएगी, बटर भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और बिल्कुल स्मूथ शाइनी सा chocolate सॉस बन के रेडी होगा। बाजार में जो chocolate सॉस बिकता है ना, उससे कहीं ज़्यादा इसका अच्छा टेस्ट रहेगा। अगर आप इस सॉस की शेल्फ लाइफ बढ़ाना चाहते हैं तो दूध की जगह यहाँ पे पानी का इस्तेमाल कीजिए, तो सॉस लंबे समय तक चलती है। तो यहाँ पे कुक करते हुए आप देख रहे हैं सॉस थोड़ी सी थिक हो गई है। अगर इसी स्टेज पे हम इसे छोड़ देंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी ठंडे होने पर, इसलिए इसमें हम थोड़ा सा दूध और ऐड करते हैं और इसे फिर से दो मिनट के लिए कुक कर लेते हैं। तो इस सॉस को पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, मिनटों में ये बन के रेडी हो जाती है और बाजार से कहीं ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए अब इसे हम और कुक नहीं करेंगे, फ्लेम को बंद करते हैं और इसे हम पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो जैसे ही हमारी सॉस ठंडी हो जाएगी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं, या फिर आप इसे स्टोर करना चाहते हैं तो इस तरीके से ग्लास जार में भरकर इसे आप दस से पंद्रह दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। तो बस दस से बारह घंटे हो गए हैं ice cream को सेट होते हुए और ये देखिए कितनी परफेक्ट हमारी ice cream सेट होके रेडी हुई है, बहुत ही टेस्टी बनी है। चलिए अब इसे हम स्कूप से भी बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए कितनी परफेक्टली ये निकल रही है, काफ़ी सॉफ्ट creamy और बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आया है, बिल्कुल मार्केट जैसी लग रही है और कोई भी नहीं कहेगा कि सिर्फ बिस्किट और क्रीम से इतनी टेस्टी ice cream बन के रेडी हो सकती है। ना ही बीटर, ना ही condensed milk और ना ही कोको पाउडर, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं किया है। सिर्फ घर के सामान से बहुत ही आसानी से आप इस ice cream को बना सकते हैं। और अब इसके ऊपर ड्रिजल करते हैं घर में बना हुआ chocolate सॉस, जो कि मार्केट वाले सॉस से कहीं ज़्यादा टेस्टी और सस्ते में आप घर में बना सकते हैं। तो है ना कमाल की रेसिपी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।
इससे पहले मैंने बहुत ही इजी तरीके से mix fruit tutti frutti ice cream भी बनाया था, जो कि बहुत ही creamy और टेस्टी बनी थी। तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।